इस वीडियो में मैं आपको Class 10 Biology की Super Important 22 टॉपिक्स बता रहा हूँ इससे पहले मैं Class 10 Physics और Chemistry की Super Important टॉपिक्स की दो अलग-अलग वीडियो पोस्ट कर चुका हूँ उन दोनों वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है अगर आपने वो दोनों वीडियो नहीं देखी हैं तो जरूर देख लिजे क्योंकि उन दोनों वीडियो को देखे बिना अगर आपके वल यही वीडियो देखेंगे तो आपको ज्यादा बेनेफिट नहीं ह होगा तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं सुपर इंपोर्टन टॉपिक्स देखते हैं पहला चैप्टर है लाइफ प्रोसेस इस चैप्टर से आपके लिए फाइफ टॉपिक्स सुपर इंपोर्टन हैं पहला टॉपिक फोटो सिंथिस है इसकी थियोरी एक्वेशन और पहला दो एक्सपेरिमेंट आपको हर हाल में कर लेना चाहिए डाजेशन इन हूमन्स में भी पूरी थियोरी डाजेस्टिफ सिस्टम का डागराम आप तैयार कर डालिए रेस्पीरेशन में एरोबिक और एनेरोबिक रेस्पीरेशन दोनों उसका एक्वेशन डिफरेंस तीनों को कर लेना अच्छा होगा हूमन हार्ट का स्ट्रक्चर, फंक्शन और डबल सर्कूलेशन के साथ साथ हार्ट का डागराम भी प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है ट्रांस्पोर्ट इन प्लांट्स में थियोरी, जाइलम और फिलोएम का डिफरेंस, ट्रांस्पीरेशन, एस्टोमेटा का डागराम, डिफ्यूजन सब को करना इंपॉर्टेंट है सिकंड चैप्टर है कंट्रोल एंड कोडिनेशन, इस से बस तीन टॉपिक्स ही आपको ज्यादा ध्यान से करना चाहिए पहला टॉपिक है हुमन ब्रेन का, इसके लिए ब्रेन का डागराम, ब्रेन के डिफरेंट पार्ट्स और उनका फंक्शन कर लिजिए रिफलेक्स आक्शन में रिफलेक्स आर्क का डागराम, नियूरोंस की टाइप्स, उनके फंक्शन्स और डागराम को करना है हुमन इंडोक्राइन सिस्टम में आप बस एक काम कीजिए सारी इंडोक्राइन ग्लाइन्स का नाम, लोकेशन, उनसे निकलने वाले हॉर्मोन्स, हॉर्मोन्स का फंक्शन और उनकी डिफिसियंसी से होने वाली बीमारी का एक चार्ट बनाकर सिंपल ट्रिक के साथ याद कर लिजिए इस लेसन से आपको फोर टॉपिक्स ही करना चाहिए, पहला टॉपिक है मोट्स ओफ एसेक्स्वल रिप्रोड़क्शन, साथ ही आपको ये कंसेप्ट किलियर होना चाहिए कि रिप्रोड़क्शन क्या है और ये डिफरेंट स्पेसीस के लिए क्यों जरूरी है एक्जाम पॉइंट से प्लांट्स में सेक्स्वल रिप्रोड़क्शन का प्रोसेस सूपर डूपर इंपॉटन्ट है, साथ ही हर इवेंट का डिटेल्ड नॉलेज भी बहुत जरूरी है इसलिए स्ट्रक्चर ऑफ फ्लावर और प्लांट्स में फोटिलाजेशन का टॉपिक आपको करना है मेल एंड फीमेल रिप्रोड़क्टिव सिस्टम तीसरा टॉपिक है, दोनों का डागराम और कंसेप्ट रेडी रखना है इस से शॉर्ट अंसर भी पूछा जा सकता है और वेरी शॉर्ट भी बर्थ कंट्रोल, स्टीडी यानि सेक्स्वाली ट्रांस्मिटेड डिजीजेज और इस्पेशली एड्स पर फोकस जरूरी है फोर्थ लेसन है, हेरेडिटी और इवाल्यूशन, इस चाप्टर से भी चार टॉपिक्स करना है पहला टॉपिक है, मेंडेलियन क्रॉसेज, मेंडेल के एक्सपरिमेंट और सारे लाज अफ इनहेरिटेंस बहुत इंपॉर्टेंट है सेक्स डिटर्मिनेशन में सेक्स क्रोमोजोम, एक्स वाई क्रोमोजोम और लड़का लड़की को देखना है ट्रेट्स किसको कहते हैं और अक्वाइड और इनहेरिटेट ट्रेट्स में क्या डिफरेंस है समझ लिजे homologous और analogous organs का define, difference और दो-दो examples करना ही चाहिए इस से बराबर questions पुछे जाते हैं Human evolution का basic idea आपको है तो बहुत अच्छा होगा ताकि आप blind questions को attempt कर सकें अब next chapter देखते हैं ये chapter है our environment इस chapter में तीन topics मैं करने को बता रहा हूँ पहला topic है ecosystem and its components का दूसरा topic है food chain और food web का इस से short answer question पूछा जाएगा आपको food chain का define, types, traffic level और example करना है साथ में food web का define और food chain and food web का difference भी समझना है थार्ड topic है ozone layer का current attention के कारण ozone layer का theory portion आपको अच्छी तरह पता होना चाहिए बायो का last chapter है management of natural resources इस chapter से तीन topics आपको जरूर करना ही चाहिए पहला topic है need for management of natural resources आपके लिए ये जरूरी है ecosystem का definition और इसके components की जानकारी हो दूसरा topic है importance and conservation of forests आपको ये अच्छी तरह पता होना चाहिए natural resources का conservation क्यों जरूरी है साथ ही forest और water को कैसे conserve क्या जा सकता है जैसे chipco movement तो आपने क्या ही last topic है steps to make water available to all इसके साथ sustainable development का idea भी आपको पूरी तरह clear होना चाहिए biology में इतना ही बहुत ज़्यादा है मैंने आपको अच्छी तरह समझाया है फिर भी कुछ पूछना हो तो comment box में पूछे वीडियो यूसफुल लगी हो तो like और share जरूर कीजिए otherwise it's okay आपका thanks best wishes and good bye